बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Welcome to my channel. आज की वीडियो में देखते हैं कि होस्ट या टीचर zoom meeting कैसे स्टार्ट करेगा और उसके साथ कुछ ज़रूरी सेटिंग्स को भी देखेंगे। zoom ओपन करके मीट एंड चैट वाली ऑप्शन से स्टार्ट मीटिंग करेंगे। यूज़ पर्सनल मीटिंग आईडी की ऑप्शन को ऑन करेंगे, जिससे आपकी आईडी परमानेंट हो जाएगी, बार बार तब्दील नहीं होगी। इसके बाद स्टार्ट अ मीटिंग कर देंगे। नीचे वाली ऑप्शंस में से सबसे पहले माइक को ज़रूरत के मुताबिक ऑन ऑफ करने के लिए क्लिक करेंगे। वीडियो की ऑप्शन को ऑफ ही रखेंगे। शेयर की ऑप्शन से स्टूडेंट्स के साथ आप अपनी स्क्रीन शेयर कर सकते हैं, कोई डॉक्यूमेंट, कोई वीडियो वगैरह शेयर कर सकते हैं और वाइट बोर्ड भी शेयर कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ वाइट बोर्ड शेयर करके बॉटम लेफ़्ट पर जो पेंसिल का आइकन बना हुआ है इस पर क्लिक करके कुछ भी लिखती हूँ, मसलन टू मल्टीप्लाई बाई टू। अगर लिखाई का यहाँ से कलर तब्दील करना हो तो यहाँ से यहाँ से करेंगे और अगर लिखाई को थिक करना हो तो इस पर क्लिक करके करेंगे। Is equal to four. Eraser की ऑप्शन से आप इसको मिटा सकते हैं। डिलीट की ऑप्शन से जो लिखा हो वो सारा एक साथ डिलीट कर सकते हैं। क्लियर अदर्स ड्राइंग इसमें है कि अगर आप किसी स्टूडेंट की अगर आप किसी स्टूडेंट ने अगर स्क्रीन पर कुछ लिखा हुआ है, क्योंकि पेंसिल वाला जो आइकन होता है वो स्टूडेंट्स को भी शो हो रहा होता है उनकी स्क्रीन पर, वो भी स्क्रीन पर लिख सकते हैं। तो अगर स्टूडेंट्स ने कुछ लिखा हुआ है और आप उसको इरेज़ करना चाहते हैं तो क्लियर अदर्स ड्राइंग से इरेज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ क्लियर माई ड्राइंग करती हूँ और जो कुछ लिखा है उसको सेव करना चाहते हैं तो सेव टू एल्बम कर दें। यहाँ से वाइट बोर्ड नया भी ले सकते हैं। अब पार्टिसिपेंट्स के ऑप्शन में से आपको क्लास में मौजूद तमाम स्टूडेंट्स के नाम शो होंगे। म्यूट ऑल के ऑप्शन से आप सब स्टूडेंट्स को म्यूट कर सकते हैं। इस ऑप्शन से अगर आप चाहते हैं कि स्टूडेंट्स ख़ुद को अनम्यूट कर सकें तो ऑन कर दें, अगर आपने ये नहीं चाहते तो इसको ऑफ ही रहने दें। मोर की ऑप्शन से आप स्टूडेंट्स से चैट कर सकते हैं। मैसेज सेटिंग्स की ऑप्शंस में जो ऑप्शंस दी गई हैं आप इनको अपनी ज़रूरत के मुताबिक ऑन ऑफ कर सकते हैं। और इसके बाद अगर आपने मीटिंग को एंड करना हो तो टॉप राइट साइड पर एंड लिखा हुआ है, यहाँ पर एंड पर क्लिक करने से दो ऑप्शंस आएंगे। लीव मीटिंग, अगर आप मीटिंग को लीव करके जाना चाहते हैं तो आप लीव मीटिंग कर दें। अगर आप सबके लिए मीटिंग एंड करना चाहते हैं, क्लास ख़त्म करना चाहते हैं तो आप एंड मीटिंग फॉर ऑल कर देंगे। इसके बाद हम देखते हैं कि कुछ सेटिंग्स सेटिंग्स के ऑप्शन में जाएंगे। यहाँ से आप अपनी प्रोफाइल फ़ोटो तब्दील कर सकते हैं। डिस्प्ले नेम से आप अपना नाम चेंज कर सकते हैं। कोई पर्सनल नोट लिख सकते हैं, मैंने फ़िलहाल कुछ नहीं लिखा हुआ। बाकी सारी ऑप्शंस अगर zoom को परचेज़ किया हो तो फिर उसमें काम आती हैं। नीचे साइन आउट लिखा है, यहाँ से आप साइन आउट कर सकते हैं। अब यहाँ से बैक कर दें और मीटिंग के ऑप्शन में से एडिट में जाएंगे।
मीटिंग का पासवर्ड चेंज करना हो तो यहाँ से कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ से चेंज कर रही हूँ तो आप यहाँ से इस तरह एडिट कर सकते हैं इसको। इनेबल वेटिंग रूम की ऑप्शन ऑन करने से होस्ट अपने स्टूडेंट्स को ख़ुद क्लास में एडमिट करेगा। अगर आप चाहते हैं कि स्टूडेंट्स खुद ही क्लास में दाखिल हो जाएं, आपको सबको बारी बारी एडमिट ना करना पड़े तो आप इसको ऑफ़ कर दें। अलाउ ज्वाइन बिफोर होस्ट को ऑन करने से स्टूडेंट्स को मीटिंग में एंटर होने का वेट नहीं करना पड़ेगा। Allow waiting for the host to start this meeting ये वाला मैसेज नहीं आएगा। ये सेटिंग्स करके सेव पर क्लिक कर दें। बस आज की वीडियो यहीं तक थी। zoom से रिलेटेड मज़ीद वीडियोस का लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। हौसला अफजाई के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।